हेलो गाइस, आपको वेलकम है ये इस प्लानिंग एंड construction चैनल पर। तो गाइस आज और एक नए वीडियो पर आपका स्वागत है। सो, ऐसे वीडियो हम बनाते रहेंगे एंड आप लोग देखते रहोगे। एंड हम कोशिश कर रहे हैं बहुत छोटे से छोटा plan बनाने के लिए एंड ट्राई कर रहे हैं। आप देख सकते हो आपके सामने एक मॉडल है, वो है 300 स्क्वायर फीट का मॉडल। एंड ये जो वीडियो है 300 स्क्वायर फीट का जो वीडियो है, इस पे बेडरूम है, दो बेडरूम, कॉमन टॉयलेट है, दो किचन भी है, डाइनिंग भी है, ड्राइंग भी है। सो, आपको पूरा plan टू plan में दी, दिखा देती हूँ एंड कैसा कैसा है आप बताइएगा कैसा कैसा है एंड कमेंट पे बोलना एंड uh, देखती हो टू डी plan में क्या क्या है। तो चले हम टू डी plan पर एंड फर्स्ट हम देख लेते हैं ground floor. And ground floor में क्या क्या है वो हम देख लेते हैं। तो ग्राउंड फ्लोर में जब हम एंट्री करते हैं तब हम यहाँ से एंट्री करते हैं। यहाँ से एंट्री करने के बाद हमारे पास आती है dining room. And dining room का जो साइज है वो है eight feet nine inch by four feet eleven inch का है। एंड डाइनिंग रूम से जाके हमारे पास आएगी एक बेडरूम। एंड जो बेडरूम है वो है आपका ten feet by nine feet seven inch, ten feet by nine feet seven inch का बेडरूम है, ठीक है। एंड बेडरूम से जाके हमारे पास आएगी एक कॉमन टॉयलेट। जो कॉमन टॉयलेट है वो है ten feet by four feet two inch, ठीक है। आपके सामने है, देख सकते हो, ten feet by two feet two, ten feet by four feet two inch का कॉमन टॉयलेट है। एंड देन आपका किचन कहाँ पर है? किचन है स्टेयर के नीचे में है किचन। आप स्टेयर के नीचे में आप किचन, किचन बना सकते हो एंड यहाँ पर डाइनिंग भी कर सकते हो, ठीक है। और स्टेयर यहाँ से ऊपर उठा है एंड स्टेयर का साइज जो है वो है थ्री फीट का साइज है, ठीक है। Three feet three feet six six feet का साइज है। देख सकते हो रूम में कोई वेंटिलेशन का प्रॉब्लम नहीं है, क्रॉस वेंटिलेशन रखा है एंड विंडो दो विंडो दिया गया है। एंड चल जाते हैं फर्स्ट फ्लोर पे। एंड फर्स्ट फ्लोर में क्या क्या है देख लेते हैं। फर्स्ट फ्लोर में आने के टाइम आपको सामने, आपका सामने पड़ेगा स्टेयर एंड स्टेयर से ऊपर हट के आपका डाइनिंग रूम पड़ेगा। बट हम यहाँ पर ड्राइंग रूम लिख दिया, बट यहाँ पर डाइनिंग रूम लिख दिया, यहाँ पर ड्राइंग रूम होगा, ठीक है। जो ड्राइंग रूम होगा eight feet nine inch by four feet eleven inch का ड्राइंग रूम, ठीक है। एंड देन आपको आपका सामने मिलेगा बेडरूम, सेम ही है, हाँ, ग्राउंड फ्लोर से एकदम सेम है एंड कॉमन टॉयलेट भी सेम ही है। और, और आपके सामने एक चीज मिलेगा जो है आपका यहाँ पर बेलकनी। इस जो बेलकनी का एरिया है three feet by eight feet five inch का बेलकनी है एंड दो, दोनों जगह से आप जा सकते हो, बेडरूम से जा, जा सकती हो एंड ड्राइंग रूम से भी जा सकती हो। सो, वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट करना, नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब कर देना। तो मिलती हूँ अगली कई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।